Hello students, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel DSaraswatiAcademy में। मैं हूं Ashish Raut. तो स्टूडेंट्स, आज का जो प्रश्न है वो इंग्लिश क्लास टेंथ के एनसीईआरटी बुक के पहले chapter a letter to god का एक प्रश्न है, जो बोर्ड एग्जाम में आठ मार्क्स के लिए पूछे जा सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न भी है बोर्ड एग्जाम्स के लिए। और तो आज का प्रश्न है character sketch of lencho, मतलब lencho के चरित्र का चित्रण करना है हमें इंग्लिश में। तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। उसके लिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि अगला जिस भी प्रश्न का उत्तर आए वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। प्रश्न है write the character sketch of Lencho. Answer है Lencho was a simple man and a hard working farmer. Lencho एक साधारण आदमी और मेहनती किसान था। He worked like an ox in his field. वह अपने खेत में बैल की तरह काम करता था। Lencho's entire crop was badly destroyed by the hailstorm. Lencho की पूरी फसल ओलावृष्टि से बुरी तरह नष्ट हो गई। So he became very sad as he was worried about his family. इसलिए वह अपने परिवार के बारे में चिंतित होने के कारण बहुत दुखी हो गया। Although his only source of living was taken away, he didn't lose hope. हालांकि उनके जीने का एकमात्र स्रोत छीन लिया गया था, फिर भी उन्होंने उम्मीद नहीं खोई। He had his last hope in God. उसकी आखिरी उम्मीद भगवान से थी। He was confident that God would help him in his distress. उसे विश्वास था कि भगवान संकट में उसकी मदद करेगा। Lencho didn't know that there was no such living person as God who could send him money. Lencho को नहीं पता था कि भगवान जैसा कोई जीवित व्यक्ति नहीं था जो उसे पैसे भेज सके। Which shows his innocence, जो उसकी मासूमियत को दर्शाता है। Lencho had firm faith in God, so he sought help from God when his crop was destroyed. Lencho को ईश्वर में दृढ़ विश्वास था, इसलिए जब उसकी फसल नष्ट हो गई तो उसने ईश्वर से मदद मांगी। He wrote him to send a hundred pesos. उसने उसे सौ पैसों भेजने के लिए लिखा। But when he received seventy pesos, लेकिन जब उसे सत्तर पैसों मिले, he called the post office employees a bunch of crooks. तो उसने डाकघर के कर्मचारियों को लुटेरों का झुंड कहा। He rewrote a letter to God for the remaining thirty pesos. उसने शेष तीस पैसों के लिए परमेश्वर के नाम एक पत्र फिर से लिखा। Which shows his firm faith in God, जो परमेश्वर में उसके दृढ़ विश्वास को दर्शाता है। दोस्तों, ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।